हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो रेडियन्ट कम्पेटिशन क्लासेस आज मैं आप लोग को यहाँ पर केमिकल फर्मूला से संबंदीत जितना भी सुत्र है यह मैं आप लोग के समख्चा प्रस्तुत कर रहा हूँ यह परिक्षा के दरीष्टी से आती महत्तर पूर्न रहता है मैं मातर 15 फर्मूला यहाँ दे रहा हूँ इससे बाहर बिलकुल भी जाने की संबावना नहीं होती है तो चलिए दोस्तों देखते हैं पहला सवाल है टेबल साल्ट का फर्मूला क्या होता है जिसका राइट आंसर होगा एने सील यानि सोडियम कलोराइट उसके बाद है दूसरा नमबर फ्लावर आप जिंक यानि जस्ते का फूल किसे कहा जाता है जेडेनो को कहा जाता है जेडन ओ जितने भी प्रकार के फेस क्रीम होता है उसमें इसका प्रियोग बड़े पैमाने प्रकिया जाता है उसके बाद प्लास्टर और पेरिस CSO4 into हाप H2O उसके बाद ब्लीचिंग पौडर CAOCL, हॉल CL या फिर CAO, CL2 इसका फर्मूला होता है उसके बाद जैसे हम लोग बात कर लिए यूरिया का तो यूरिया का फर्मूला NS2, CONS2 होता है बेकिंग सोडा यानि के जो खाने वाला सोडा होता है वासिंग सोडा, Na2CO3 यानि सोडियम कार्बोनेट होता है उसके बाद इथाईल मर्कैप्टन जो C2H5SH होता है अब उसके बाद हम लोग देखते है इधाइल अलकोहल ये होता है आपका C2H5OH होता है अमोनिया N3 यानि ये बहुत बार पुछा गया है मिठेन CH4 जिसे मार्स गैस भी कहा जाता है और दल्दली वाले अस्थानों पे पाया जाता है यानि सोडियम एसिटेट को जब सोडलाइम के साथ गर्म कहा जाता है तो मिठेन गैस पराप्त होती है बोरेक्स में देखेगा NA2B407 ये बोरेक्स यानि सुहागा का ये फर्मूला होता है कारबन टेट्रक्लॉराइड यानि के जो अगनी रोधक होता है ये CCL4 उसके बाद देखे गैमैक्सीन चीटी मारने वाली दवा C6, C6, CL6 होता है रेड लेड जिसकों लोग सिंदूर लाल सिंदूर भी करते हैं ये PB3O4 होता है तो इस परकार दो से तीन मिनट में मैं 15 सवाल आप लोगों के समक्षे रख दिया और ये रहसाइनिक द्रिश्टी से परिशा के द्रिश्टी से अतीम महतर पुर्ण सवाल है ये रहसाइनिक फर्मूला यानि रहसाइनिक सुत्र ये जो है बार बार पुछा जाता है और आपको यदि ये याद नहीं है तो इमिडेटली आप याद कर लिजे ताकि आप एक नमबर सुनेश्चित कर पाएं दोस्तों तो बस आज के वीडियो में दे रही यदि आपको ये अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कॉमेंट जरूर किजेगा धन्नवाद